हाई अवरीवन वेलकम बैक टू शद्धा गैलरी मैं हूँ शद्धा तो चलिए फ्रेंड्स आज एक और नई रेसिपी बनाते हैं आज की रेसिपी थोड़ी गाव के टाइप की है गाव में हम लोग इसी तरह से बनाते थे पर आपको यह रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो ऑईल डालना है आधा चमच राई डालेंगे और थोड़ा सा हम जीरा डालेंगे आधा चमच मैंने जीरा डाला है थोड़ा सा उसको अभी आपको पकाना है अब देखि अगे एक दो बहुत ही बढ़िया इंग्रीडियन्स है उसकी वज़ज से यह रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनने वाली है अब मैंने यहां पर कम से कम चार से पाच तमाटर है और अच्छे लाल कलर के पके टमाटर लेना है इस रेसिपी में जो खटा टेस्ट है इसी से इसका चकपटा और बहुत ही बढ़िया आता है तो हमको यहां पर टमाटर डालने के बाद कुछ यहां पर पाउडर मसाले हम डालेंगे एक चमच मैंने अद्रक लसन का पेस्ट डाला है बहुत अच्छा टेस्ट आएगा अब हम मिर्ची पाउडर और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए हमने भी वैसा ही डाल दिया है हल्दी तो डालना ही है अच्छा टेस्ट और कलर के लिए अब हम सारी चीजों को अच्छे से यहां पर अभी मिलाना है तो देखिए आगे दो most important ingredients है बहती बढ़िया सबजी लगने वाली है आगे मैं सबजी ही बना र इस तरह से पकाना है यह हो गया है अब देखिए गाव में हम मराठी में बोलते है आज हम यह आरन बना रहे है तो देखिए मैंने 5 मिनिट्स इसको बहुत अच्छी तरह से बॉइल किया है आधा ग्लास पानी डाल कर बॉइल करना है पाँच मिनिट्स से जादा मत करिए क्य आगे भी पकाना है तो देखिए यह हो गया है अब हम क्या करेंगे यह जो पानी और यह दाने है पोपट की फनली के जो दाने है इसमें हम डाल देंगे अब डालने के बाद कम से कम हमको इसको थोड़ा सा पकाना पड़ेगा अच्छे से मिक्स कर दीजे और फिर धकन लगा कर हम बस इसको अभी पहले के आधा मिनिट अच्छे से पकाएंगे बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड्स यह सबजी जरूर इसको एक बार मेरे तरीके से ट्राइ करिए आधा मिनिट हो गया है तो चलिए अभी चेक करते है देखिए खुश्बू बहुत ही बढ़िया आ र तो बेसन का पहले आपको इस तरह से घोल बनाना है और फिर वो सबजी में डालना है इससे क्या होता है टेस्ट भी अच्छा आता है और जो ग्रेवी है सबजी की जो ग्रेवी है वो थिक बनती है तो अच्छा लगता है बेसन के जगह आप चावल का आटा वो भी यहां पर डाल सकते हैं अच्छा टेस्ट आता है उससे भी तो बस अभी मैंने इसको अभी अच्छे से दो मिनिट पकाया है तो कलर थोड़ा चेंज हो जाता है क्योंकि हमने इसमें बेशन डाला है तो यह हमारी अभी आरन पोपट का आरन बनकर रेडी हो गया है खाने में बहुत ही सौ स्टुडियो में बाबाई